नमस्कार दोस्तों, मैं विनीता सिन्हा अपने चैनल के माध्यम से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। दोस्तों चलिए आज फिर रेकी हीलिंग की कड़ी में आज एक नई जानकारी की ओर हम चलते हैं। दोस्तों आप अपने दिन की शुरुआत कैसे करते हैं? सुबह उठते ही आप मोबाइल देखने लग जाते हैं, उठते ही आप टीवी ऑन करके आप टीवी देखने लग जाते हैं या कुछ और, हमें नहीं पता। लेकिन आज मैं एक रेकी मास्टर के रूप में मैं आपको संपूर्ण स्वास्थ्य और रूपांतरण के लिए मैं आपको एक डेली रूटीन मैं आपको शेयर करूंगी, जिसे अपना करके आप पूरे दिन शांत और कंसंट्रेट महसूस करेंगे। ये एक बहुत ही गारंटेड तरीका है। तो मैं आज आपके साथ में डेली रूटीन को मैं शेयर करूंगी। दोस्तों जब आप सुबह उठते हैं तो उठते के साथ ही आप बिस्तर पे बैठे-बैठे ही आप सबसे पहले आप एक रेकी प्रेयर करें। इसके लिए आपको बिस्तर पे बैठ जाएं आराम से, अपने दोनों हाथों को आप ऊपर की तरफ करें, ऐसे कर सकते हैं या आप इस तरीके से कर सकते हैं। और आप एक रेकी प्रेयर करें। हे ईश्वर, हे रेकी एनर्जी, मेरी दोनों हाथों को औषधि युक्त करो, सौभाग्यशाली बनाओ, सामर्थ्यवान करो, शक्ति दो, जिससे मैं अपने आप को और मैं अपनों को और मैं आसपास के वातावरण को मैं शक्ति, सामर्थ्य और सौहार्द में सहयोग में प्रदान कर सकूं। ऐसी मुझे शक्ति दो, शक्ति दो, शक्ति दो। दोस्तों इस प्रेयर को आप डेली पाँच मिनट करें, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। जब आप प्रेयर को कर लेते हैं तो अपने दोनों हाथों को अपने आँखों पर रखें और उसके बाद आप अपना पैर ज़मीन पे रखें। इसके बाद आप जब अपने दैनिक नित्य कर्म से जब आप निवृत्त हो जाते हैं, उसके बाद आप एक गिलास रेकी वाटर पीने की आप आदत डालें। एक गिलास आप पानी लें, रेकी के प्रथम सिंबल से आप वाटर को चार्ज करें और उस दिन के लिए आप जो भी कामना करना चाहते हैं वो कामना आप एक पॉजिटिव अफर्मेशन दें और उस पानी को आप बिल्कुल मन की गहराइयों से आप उस पानी को पी जाएं। ये रेकी वाटर दोस्तों आपको पूरे दिन ऊर्जान्वित महसूस कराएगा।
इसके साथ ही जब आप नहाते हैं तो आप अपने नहाने के पानी को रेकी से आप चार्ज करके नहाएं। यहाँ भी आप एक अफर्मेशन दें कि मैं इस रेकी वाटर से नहा करके पूरे दिन मेरा तन मन स्वस्थ और ऊर्जान्वित रहे। ऐसा अफर्मेशन दे करके आप डेली आप नहाने की आदत डालें। इसके बाद आप अपने डेली के लाइफ में अगर आप एक रेकी मास्टर हैं तो भी, या आप नया नया रेकी सीखे हैं तो भी, आप डेली सेल्फ हीलिंग आप ज़रूर ही करें। आप अपने प्रत्येक अंगों को बहुत ज़्यादा अगर आप टाइम नहीं दे सकते तो आप अपने सेवन चक्र को तीन तीन मिनट की हीलिंग यानी 21 मिनट्स की आप हीलिंग दें। अगर आपके पास टाइम हो तो आप अपने प्रत्येक 24 पॉइंट्स को आप तीन तीन मिनट की हीलिंग आप ज़रूर ही दें। इस हीलिंग से आपके सातों चक्र जो हैं वो ऊर्जान्वित हो जाएंगे और आप एक बहुत ही ऊर्जान्वित महसूस आप प्रतिदिन करेंगे। इसके साथ ही दोस्तों, आप प्रतिदिन 20 मिनट ओम के मंत्रों का ध्यान आप जरूर ही करें। ओम के मंत्रों के ध्यान से आपका मन एकाग्र होता चला जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों, जो महिलाएं घर में रहती हैं, घर के कामकाज करती हैं, वो लोग जब आप खाना बनाते हो तो आप अपने खाना बनाने के लिए पानी में आप जो है रेकी वाटर का इस्तेमाल आप करें। पूरे घर परिवार के पीने के पानी को आप रेकी से चार्ज करके रख सकते हैं, या आप क्रिस्टल डाल करके पूरे पानी को चार्ज आप कर दें। खाना जब आप परोसे अपने लिए, अपने पूरे परिवार के लिए, तो आप रेकी से चार्ज करें। आपके घर में अगर बड़े बुजुर्ग हैं तो उनको आप खाना देते हो, उनको दवा देते हो, तो आप उनको रेकी से चार्ज करके दें। वो बहुत ज़्यादा असर करेगा, उनको ऊर्जान्वित महसूस कराएगा। साथ ही बड़े बुजुर्गों को आप पाँच मिनट दस मिनट प्रतिदिन आप रेकी दें, उनको शांत और तनाव मुक्त करने के लिए। इसके साथ ही आपके घर में पढ़ने वाले बच्चे हैं, उन्हें प्रतिदिन आप पाँच मिनट रेकी आप दें। छोटों के सिर पे आप आशीष भरा हाथ रखें और प्रेम की भावना आप बढ़ाएं। इसके साथ ही आप हर दिन अपने घर को सकारात्मक ऊर्जा से भरने के लिए 10 मिनट आप रेकी जरूर ही दें। इस तरह दोस्तों, अगर आप अपने डेली जीवन में रेकी का इस्तेमाल करते हैं और दिन की शुरुआत अगर आप इस तरह से करते हैं तो दोस्तों आप बहुत ही शांत और कंसंट्रेट महसूस करेंगे। ये एक बहुत ही गारंटेड तरीका है जो मैं आपको छोटे-छोटे तरीके में आपको मैं बताई हूँ। तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ कि आप भी अपने डेली लाइफ में आप इस तरीके से आप दिन की शुरुआत आप करें और ऊर्जान्वित महसूस करें। साथ ही संपूर्ण स्वास्थ्य और संपूर्ण जीवन के ट्रांसफॉर्मेशन के लिए आप इस तरह की डेली रेकी दिनचर्या को आप ज़रूर ही अपनाएं। इसके साथ ही अब मैं विदा लेती हूँ। मिलती हूँ इससे आगे एक नई जानकारी के साथ में। तब तक दोस्तों आप मेरे वीडियो को देखें, लाइक करें, शेयर करें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले। नमस्कार, धन्यवाद।